उदाहरन 3 वित्तिय वर्ष 2013-14 में एक शास्की कर्मचारी के कुल वार्षे काई 3,60,000 रुपए थी उसने 20,000 रुपए जीवन बिमा पॉलिसी का वार्षिक प्रीमियम तथा 4,000 रुपए प्रती मह सामाने भविशे निधी में जमा किया दे आयकर की गढ़ना कीजिए यदि आयकर गढ़ना के पूर्व सामाने भविशे निधी एवं जीवन बिमा आदी में नियोजित राशी का अधिक्तम 1,00,000 रुपए कर्मुक्त हो आयकर की दरे निम्नानुसार हैं क्रमांक कर्योगि सीमा आयकर की दर पहला 2,00,000 रुपए तक कोई आयकर नहीं दूसरा 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 शास्की करमचारी शास्की करमचारी की कुल वार्शी काय बराबर तीन लाख साथ हजार रुपए एक समान्य भविश्य निधी में जमा राशी यह राशी जो है अड़तालीस हजार रुपए है प्रश्न अनुसर दूसरा जीवन भीमा में जमा राशी बराबर बीस हजार रुपए कुल जमा राशी बराबर चारल बराबर अड़तालीस हजार धन बीस हजार बराबर गयो गई अड़तालीस हजार धन बीस हजार रुपए छूट अधीक्तम एक लाख रुपए है अतहा अड़सट हजार रुपए पर कर नहीं देना होगा कर योग आए कर योग आए बराबर तीन लाख साथ हजार रुपए रिण अड़तालीस हजार रुपए बराबर घटाने पर हमें तीन लाख 92,000 रुपए कर योग आए 3,60,000 रीण 68,000 बराबर 2,92,000 रुपए यहाँ पे कुल जमराशी 48,000 रुपए धन 20,000 रुपए बराबर 68,000 रुपए दे आयकर बराबर 2,92,000 रिण 2,00,000 का 10 प्रतिशत चुकि प्रशन अनुसार दिया है कि 2,00,000 रुपए तक कोई कोई आयकर नहीं लगता है तो 2,92,000 में से 2,00,000 को घटाएंगे तो हमें प्राप्त होंगा 92,000 का 10 प्रतिशत बराबर 9,200 रुपए शिक्षा उपकर निकालेंगे हम शिक्षा उपकर ग्याद करेंगे शिक्षा उपकर बराबर दे आयकर का दे आयकर का तीन प्रतिशत बराबर 9,000 जो 200 रुपए हमने ग्याद किया था दे आयकर 9,200 गुणित तीन प्रतिशत का की जगा गुणा 3 और प्रतिशत के स्थान पर बटा 100 और यहां पर शिक्षा उनिक को हम काटेंगे उपा नीचे 100 से काटेंगे तो 92 गुणित 3 बराबर 276 रुपए हमने इस तरह से कुल दे आयकर कुल दे आयकर बराबर 9,200 रुपए धन 276 रुपए बराबर 9,476 रुपए इस तरह से कुल दे आयकर 9,476 रुपए यह हमारा कुल दे आयकर होंगा यह इस उधारण का हल होगा कुल जमा राशी बराबर 48,000 रुपए कुल जमा राशी बराबर 48,000 रुपए धन जीवन बीमा की जो राशी है 20,000 रुपए का योग है 68,000 रुपए छूट अधिक्तम 1,00,000 रुपए है अतहा 68,000 रुपए पर कर नहीं देना होंगा कर योग आय बराबर 3,60,000 रिन 68,000 रुपए बराबर 2,92,000 रुपए कर दो है